अपने आप उन लोगों ने हमको बता दिया कि हम उनके विरोधी हैं, जबकि हम तो अच्छे से जानते भी नहीं थे इन लोगों को कि ये लोग किस फैमिली से आते हैं, क्या आते हैं, क्योंकि उस समय नए-नए हम आए थे यहाँ पे। रहना बचपन मेरा यहीं बीता है, लेकिन पढ़ाई लिखाई बाहर हुई है और ये लोगों को सिर्फ भ्रम भ्रमित किया जा रहा है कि इन लोगों को इस तरह से बोलिए, इन लोगों का एक छवि को ख़राब कीजिए और उनके विरोधी ही बोलते हैं। बाकी आप पब्लिक में किसी से भी, किसी भी मेरे गांव घर में चले जाइए, हमारे बस्ती में चले जाइए, पतरातू प्रखंड में किसी भी गांव में चले जाइए, कोई भी व्यक्ति आपको नहीं बोलेगा कि हम लोग किस टाइप से हैं। विस्थापन सबसे पहला, रोजगार नहीं है, यहाँ पे मेडिकल सुविधाएं नहीं है, यहाँ पे एक महिला थाना नहीं है, महिला कॉलेज, महिला स्कूल नहीं है, शिक्षा के लिए कोई व्यवस्था तरीके का नहीं है। बहुत सारी समस्याएं हैं यहाँ पे। जो गर्ल्स स्कूल हो, एक कॉलेज ढंग का।
jharkhand में विधानसभा चुनाव तारीखों का ऐलान के बीच में दम भरने के लिए कई राजनीतिक दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। इस बीच चुनाव राज्य की राजनीतिक दिशा तय करने में बड़का गांव की समाजसेवी निशी पांडे किस प्रकार की महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगी, आइए जानते हैं हमारे एडिटर से।
निशी जी हमारे साथ हैं, बात करेंगे। चुनाव करीब है, क्या इच्छा है चुनाव लड़ने की?
बिल्कुल।
मन बन रहा है?
जी, बन रहा है।
कब समाज सेवा में आए?
हम लोग यहाँ पे सात साल हो गया मेरे को आए हुए यहाँ पे।
हाँ।
उसके बाद फिर उसके बाद फिर हम लोगों ने यहाँ पे अपना वर्क, सोशल वर्क स्टार्ट किया। सोशल वर्क में आ, लोगों का बहुत सपोर्ट मिला करने के लिए, करवाने के लिए, और हम लोगों ने बहुत ही यहाँ पे अच्छा वर्क किया कि यहाँ के लोग हम लोगों को बहुत स्नेह देते हैं, बहुत प्यार देते हैं और बहुत मानते हैं। इसलिए आगे बढ़ने का जज्बा भी बढ़ा कि हम लोग आगे बढ़े।
समाज सेवा कर रहे हैं, कोरोना काल में भी आप काफी एक्टिव रहे रही, क्या लगता है समाज सेवा करने के बाद लोगों के दुख सुख में साथ देने के बाद कैसा महसूस करते हैं?
जी। बहुत सुकून मिलता है, बहुत माने इस इस चीज़ को हम बयां नहीं कर पाएंगे कि कभी-कभी आप कुछ ऐसा काम कर जाते हैं ना कि आपको बहुत ही अच्छा महसूस होने लगता है कि हाँ, हमने कुछ अच्छा काम किया। तो इस इसका कोई शब्द ही नहीं है कि कितना अच्छा लगता है, कितने लोगों की दुआ मिलती है, कितने आ, मतलब हम बता नहीं पाएंगे आपको, बहुत अच्छा लगता है।
आप समझ सकते हैं इतने कम समय में सात साल के अंदर इस विधानसभा क्षेत्र में इतनी लोकप्रिय होना, यहाँ के लोगों के दिलों पर राज करना कम बड़ी बात नहीं। ये तभी संभव है जब एक दूसरे के दुख और सुख को आपस में मिलकर बांटा जाए, तभी ये कार्य संभव हो पाता है। सबसे कम उम्र की विधायिका आपके यहाँ से जीत कर आई और ये कहते हैं कि वो आपके घोर विरोधी खेमे से आते हैं।
जी।
हाँ, आपने ठीक कहा कि सबसे कम उम्र की महिला विधायक बनी थी यहाँ से पिछले बार। और घोर विरोधी की जहाँ तक बात है तो <laughs> ऐसा कुछ था नहीं। ये एक हमसे अपने आप उन लोगों ने हमको बता दिया कि हम उनके विरोधी हैं, जबकि हम तो अच्छे से जानते भी नहीं थे इन लोगों को कि ये लोग किस फैमिली से आते हैं, क्या आते हैं, क्योंकि उस समय नए नए हम आए थे यहाँ पे। रहना बचपन मेरा यहीं बीता है, लेकिन पढ़ाई लिखाई बाहर हुई है और बाहर भी रहते थे हम। इन लोगों ने खुद ही हमको विरोधी मान लिया। अब क्यों माना हमको नहीं पता, हो सकता है मेरे काम को देख करके मानते हो।
कोई बाहुबली भी आपको कहते हैं, बाहुबली परिवार से आते हैं।
ये बाहुबली जो शब्द है ना, ये एक शब्द को एक गलत तरीके से बोला जाता है। बाहुबली जिसके बाहु में दम है वो बाहुबली होता है, ठीक है। अगर हम किसी करने के लिए किसी चीज़ का जज्बा रखते हैं तो हम ठीक है, हम स्ट्रांग हैं, हम आगे बढ़ने का जज्बा रखते हैं, हम स्ट्रांग हैं, ठीक है। और ये बैकग्राउंड को लेकर के ये बाहुबली बोल देना, ये एक पॉलिटिकल एजेंडा इन लोगों ने पकड़ रखा है कि इस शब्द को बोलो, इनसे इनकी छवि को खराब करो। आप किस हिसाब से हमको बाहुबली बोलते हैं? आ, क्या हम हम ऐसा क्या कर दिए हैं जो हमको बाहुबली बोला जाता है? जहाँ तक रही फैमिली की बात है तो हमारा यहाँ पे, हम लोग यहाँ के पुरोहितों में आते हैं, यहाँ का पूरा गांव हमारा जजमान है, जो हमारे दादा ससुर और हमारे ससुर जी उस चीज़ों को कंटिन्यू किए। लेकिन बाद के जनरेशन का क्या हुआ कि उन लोग हल्का फुल्का करते चले गए, सब अपने बिजनेस में उतर गए। तो बाहुबली शब्द ये यूज़ करना ही एक तरीके से का गलत है और मेरे लिए यूज़ करना तो बिल्कुल ही गलत है। ये लोगों को सिर्फ भ्रमित किया जा रहा है कि इन लोगों को इस तरह से बोलिए, इन लोगों का एक छवि को खराब कीजिए और उनके विरोधी ही बोलते हैं। बाकी आप पब्लिक में किसी से भी, किसी भी मेरे गांव घर में चले जाइए, हमारे बस्ती में चले जाइए, पतरातू प्रखंड में किसी भी गांव में चले जाइए, कोई भी व्यक्ति आपको नहीं बोलेगा कि हम लोग किस टाइप से हैं। वो बस एक बदनाम करने का एक नया फंडा इन लोगों ने निकाल लिया है कि इनको ऐसे करो ऐसे करो, खुद को देखते नहीं है, दूसरे को बोलना बहुत आसान होता है।
बाहुबली हमें लोग कहते हैं, लेकिन मैं बाहुबली नहीं हूँ। मैं लोगों की सेवा करता हूँ, लोगों के दुख सुख में साथ देता हूँ। लोगों को ये लगता है कि अगर ये राजनीति में आगे आए आएंगी तो हमें नुकसान पहुंचा सकती है, इसलिए मेरे प्रतिद्वंदी या जो भी मेरे विरोधी खेमा के लोग हैं वो मुझे बाहुबली कहते हैं, लेकिन मैं ऐसा कोई कार्य नहीं करती हूँ जिससे खुद की मेरी छवि खराब हो। मैं लोगों के हित की काम करता हूँ, लोगों के हित की बात को आगे रखती हूँ, लोगों की जज्बातों को समझती हूँ, इसलिए मुझे बदनाम करने की साजिश है। चुनाव नज़दीक है क्षेत्र घूम रहे हैं पाँच साल से समाज सेवा में, इस क्षेत्र की समस्याएं क्या है?
जी, विस्थापन सबसे पहला, रोज़गार नहीं है, यहाँ पे मेडिकल सुविधाएँ नहीं है, यहाँ पे एक महिला थाना नहीं है, महिला कॉलेज, महिला स्कूल नहीं है, शिक्षा के लिए कोई व्यवस्था तरीके का नहीं है। बहुत सारी समस्याएँ हैं यहाँ पे।
अगर हम बात करें, आपने जो जो समस्याएं कहा, विस्थापन की या महिलाओं की, कॉलेज की, तो अगर आप चुनाव लड़ती हैं, पांच जो आपने गिनाए, इनमें से प्राथमिकता के तौर पर किन को देखेंगे?
विस्थापन, जिनकी ज़मीनें जा रही हैं, जिनके बच्चों को रोज़गार भी नहीं मिल पा रहा है, ना ज़मीनें हाथ लग रही हैं, ठीक है, उनका सबसे पहला मुद्दा है।
विस्थापन,
बच गर्ल्स के लिए जो छोटी बच्चियां जो हैं उनके लिए एक स्कूल खुलवाना, महिला स्कूल, सॉरी जो गर्ल्स स्कूल हो, एक कॉलेज ढंग का, जो हमारे यहाँ बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ से बहुत दूर जाना पड़ता है लोगों को कॉलेज करने के लिए। एक पीटीपीएस कॉलेज है हमारे पास, वहाँ पे उस तरह का उच्च शिक्षा का व्यवस्था नहीं है जो आप करा सकते हैं।
युवाओं के लिए,
युवाओं के लिए बिल्कुल, उनके लिए रोज़गार एक दिलाना, जहाँ तक हो सके संभव रोज़गार दिलाना। इतनी इतनी कंपनियाँ हैं यहाँ पे, कहीं भी सब ऐसे ही घूमते रहते हैं, किसी को रोज़गार नहीं। बहुत लोग प्रयास करते हैं, मेरे पास डेली एक चिट्ठी आती है डेली कि हमको एनटीपीसी में करवा दीजिए, हमको यहाँ करवा दीजिए। यहाँ पे है कंपनी, उसका बात है कि वो कंपनी सुनती नहीं है किसी की। यही समस्या है।
महिलाओं को स्वरोजगार से कैसे जोड़ सकते हैं?
महिलाओं के लिए तो आ, बहुत कुछ सोच के रखा है हम लोगों ने और प्लानिंग भी उस पर की है। इसको थोड़ा सा रहने दीजिए, ये जब हो जाएगा तो ज़रूर बताएंगे आप लोग। महिलाओं के लिए बहुत कुछ सोच के रखा है हम लोगों ने।
महिलाओं के लिए बहुत कुछ सोच के रखा है। पहले चुनाव नज़दीक है, पहले इनके बारे में सोचेंगे और उसके बाद डिस्कस करें कैसे इसको लड़। क्या लगता है कि बड़कागांव में कौन टक्कर दे सकता है
किसको?
वर्तमान विधायक को?
देखिए, ये आप पब्लिक फीडबैक ले लीजिए, वो आपको बेहतर बताएंगे कि कौन टक्कर दे सकता है।
नहीं, आप भी प्रत्याशी हैं, क्या लगता है कि आप उन्हें टक्कर दे पाएंगे?
सिर्फ हम ही दे सकते हैं और कोई नहीं दे सकता।
सिर्फ आप ही दे सकते हैं।
जी।
मैं ही सिर्फ बड़कागांव विधानसभा से वर्तमान विधायक को टक्कर दे सकती हूं और इस बात की श्योरिटी दिलाती हूं, मैं जिस भी दल से चुनाव लड़ूंगी या जैसे भी चुनाव लड़ूंगी, चुनाव लड़ना तय है और ये सीट हर हाल में जीत कर रहूंगी और ये सीट जीत कर लोगों को दिखाऊंगी। और jharkhand में जो भी सरकार होंगे, जो भी हमारे विचारधारा से मेल खाएंगे, उन्हें समर्थन करके उनके हाथों को मजबूत करेंगे। ये मेरी सोच है। इसी सोच के साथ बड़कागांव की जनता के बीच जा रहे हैं और यहाँ की लोगों की सोच और यहाँ की लोगों की आवाज़, यहाँ की लोगों की समस्याओं को सुनकर बहुत जल्द कुछ न कुछ बढ़िया डिसीजन लूंगी।
लगता है जिस तरह से माहौल क्रिएट हो रहा है या किया जा रहा है, कहीं आप साजिश के शिकार भी हो सकते हैं, इसका डर है?
डर तो नहीं है, सामना करेंगे ही। और आपने ठीक सवाल किया है कि जब चुनाव अभी नज़दीक आ गया है ना, तो बहुत सारी साजिशें होंगी मुझे फंसाने के लिए, मुझे परेशान करने के लिए, और जो लोग सत्ता में हैं उन लोग बहुत परेशान करेंगे, क्योंकि उनको मालूम है कि इस जगह से बहुत मजबूती, बहुत प्यार और बहुत स्नेह, लोगों का समर्थन, साथ सब कुछ मिल रहा है, तो वो लोग ये प्रयास करेंगे। लेकिन हम लोग कभी भी इस चीज़ को अगर अगर ये चीज़ आ गया सामने तो फेस करेंगे, ऐसा और दिन करते आए हैं ऐसे भी करेंगे, क्योंकि फेस जब से करने लग गए हम ना, तब से बहुत कुछ सीखने लग गए हैं कि सत्ता में आने के बाद, पॉलिटिक्स में आने के बाद ऐसे भी परेशान किया जाता है, ऐसा भी होता है। तो मेरा साफ कहना है कि तुम जिस रूप में आओगे हम वैसा सामना करेंगे तुम्हारे साथ।
चुनाव है, साजिश तो होगा, और जिस रूप में हमारे साथ लोग पेश आएंगे उस रूप में उन्हें हम राजनीतिक रूप से जवाब देंगे। व्यक्तिगत कुछ नहीं होगा, राजनीतिक रूप से उन्हें जवाब दिया जाएगा और साजिश का मुकाबला करने को हम तैयार हैं।
Kelanchal Times, हर खबर पर हमारी नजर।